नमस्कार। हस्त मुद्राएं ये हाथ के ऐसे संकेत हैं जिन्हें शरीर की ऊर्जा को संतुलित करने के लिए बनाया जाता है। इन्हें यिंग एंड यांग या पॉजिटिव एंड नेगेटिव इसके संबंध को, इसके संतुलन को बनाने के लिए बनाया गया है। योग दरअसल ऊर्जाओं का ही संतुलन है और प्रतिदिन मुद्रा का अभ्यास करके इस संतुलन को आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। कुछ पारंपरिक मुद्राएं इस प्रकार हैं। सबसे पहले वायु मुद्रा। वायु यानी हवा। हाथ की ये मुद्रा शरीर के भीतर के वायु को संतुलित करने में मदद करती है और शरीर में अतिरिक्त अपान वायु को हटाने के लिए की जाती है। अपान वायु आंतरिक अपशिष्ट पदार्थों से बन सकती है, खासकर इंटेस्टाइन में। वायु मुद्रा आयुर्वेद में बताए गए वात दोष से जुड़ी है, जो कि vayu tatva से होता है। इस प्रकार वायु मुद्रा उन लोगों के लिए सहायक हो सकती है जो बढ़े हुए वात से पीड़ित है या वात दोष प्रधान है, यानी जिनके शरीर में vayu tatva अत्यधिक असंतुलित है। अब समझ लें vayu mudra कैसे करें। vayu mudra किसी भी स्थिति में की जा सकती है, बैठे, खड़े, सोते हुए, चलते हुए या प्राणायाम करते वक्त। तर्जनी की नोक को अंगूठे के नोक पर दबाया जाता है और अंगूठे को तर्जनी के ऊपर धीरे से दबाया जाता है। अन्य उंगलियां सीधी रखी जा सकती है। इसकी अवधि 10 से 15 मिनट और 2 से 3 बार जरूर करनी चाहिए। कुल मिलाकर प्रतिदिन 45 मिनट तक इस मुद्रा से हमें अनेक लाभ होते हैं। ये मुद्रा तनाव, भ्रम, चिंता, खुश्की, गैस, सूजन, कब्ज, चक्कर आना, हाथ पैर का ठंडा हो जाना, जोड़ों का कटना फटना, बालों और आंखों की शुष्कता, त्वचा में उम्र से पहले झुर्रियां पड़ना और कम ज्यादा भूख लगना आदि, ये सारी चीजों में ये वायु मुद्रा मदद करती है। अब दूसरी मुद्रा है प्राण मुद्रा। ये प्राण मुद्रा जीवन शक्ति का प्रतिनिधित्व करती है। ये ऊर्जा के उद्गम वाले मूल चक्र से और चक्रों के माध्यम से जीवन शक्ति को बढ़ाता है। ये पृथ्वी तत्व, जल तत्व, कफ बढ़ाती है, अग्नि तत्व और पित्त तत्व को घटाती है। जब आप थके हुए, हीन और उदास महसूस कर रहे होते हैं तो इस मुद्रा को करना बहुत ही उपयोगी हो सकता है। प्राण मुद्रा प्राणवायु को संतुलित करती है, जो हमारे श्वसन अंगों में फैली 10 वायु में से एक है। तो अब ये प्राण मुद्रा कैसे करना, इसकी टेक्निक समझ लें। जमीन या कुर्सी पर आराम से बैठें, अंगूठे की नोक को अनामिका और छोटी उंगली से स्पर्श करें। अनामिका पृथ्वी तत्व का प्रतीक है और छोटी उंगली जल तत्व का प्रतीक है। अन्य उंगलियों को फैला कर रखें। कुछ गहरी गहरी सांस लें। इसे दोनों हाथों से करें। अपने कंधों को आरामदायक स्थिति में रखें। हर दिन 5 से 15 मिनट के लिए 3 बार अभ्यास करें। जब भी दिन में आप थके हुए या तनावग्रस्त लगे तो इसे जरूर करें। सर्वोत्तम परिणामों के लिए प्रतिदिन 45 मिनट तक इसका अभ्यास करना अति फायदेमंद होगा। इस मुद्रा से क्या क्या लाभ होते हैं ये जानें। प्राण मुद्रा कैंसर सहित सभी बीमारियों के इलाज के लिए फायदेमंद है। इसका नियमित अभ्यास फेफड़ों के समुचित कार्य में मदद करता है, हृदय को ऊर्जा देता है और विटामिन की कमी को हटाता है। थकान खुद ब खुद उतर जाती है। ये अंगों या पैरों में दर्द, मांसपेशियों और नसों में ऐंठन और शरीर के किसी भी हिस्से में सुन्नता मिटाने में मदद करता है। ये आनंद, ऊर्जा, प्रसन्नता, उत्साह, आशा और दृढ़ता को बढ़ाकर रोग प्रतिरोधक शक्ति में सुधार करता है। तीसरी मुद्रा अपान मुद्रा। अपान मुद्रा अपान वायु को सक्रिय करती है, जो शरीर के विषहरण के लिए जिम्मेदार है। ये मुद्रा पेट में ऊर्जा चक्र को संतुलित करने और विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करती है। इसकी तकनीक बहुत सरल है। अंगूठे से मध्यमा और अनामिका को स्पर्श करें और अन्य दो उंगलियां शिथिल रखें। ऐसा करके अपना हाथ आराम की स्थिति में रखें। अब समझ लीजिए इससे क्या क्या फायदे हो सकते हैं। अपान मुद्रा पाचन में सुधार करने में मदद करती है और शरीर को डिटॉक्सिफाई करती है। अच्छे पाचन और मेटाबॉलिज्म को बनाए रखती है। आयुर्वेद के अनुसार अपान मुद्रा वात और कफ दोष को बढ़ाती है और पित्त दोष को कम करती है। इस प्रकार मानव शरीर में त्रिदोषों को संतुलित करने में मदद करती है। अपान मुद्रा आंतरिक शांति और सद्भावना को बढ़ावा देती है। ये मासिक धर्म का जो चक्र है उसको सही स्थिति में ले आती है और उसका संचालन सही ढंग से करती है। ये डायबिटीज में भी बहुत मदद करती है। चौथी मुद्रा है योनि मुद्रा। योनि मुद्रा एक पवित्र संकेत या सील है जिसका उपयोग योग और ध्यान के दौरान महत्वपूर्ण जीवन शक्ति, ऊर्जा या प्राण के प्रवाह को प्रसारित करने के साधन के रूप में किया जाता है। ये मुद्रा भीतर जाने और स्वयं को अनुभव करने के लिए 5 इंद्रियों के बंद होने का प्रतीक है। इसकी तकनीक समझ लें। कोई भी मेडिटेटिव पोज में बैठे, ध्यानस्थ अवस्था में बैठे, रीढ़ की हड्डी को सीधा रखे, हाथ की कोहनियों को कंधे के सीध में रखते हुए बाजुओं को चेहरे के सामने उठाएं। अंगूठे से कान, तर्जनी से आंखें, मध्यमा से नासिका, होठों के ऊपर और नीचे अनामिका और छोटी उंगलियों को रखकर उसे दबाएं। यहाँ सामान्य सांसें लेते रहे। इस स्थिति में 5 से 10 मिनट तक रहें। अभ्यास को समाप्त करने के लिए हाथों को ढीला छोड़कर घुटने पर ले आए और कुछ मिनटों के लिए आंखें बंद करके बैठे रहें। धीरे धीरे बाहर की दुनिया में जागरूकता के साथ वापस आए। अब इसके लाभ जान लें। मन और तंत्रिका तंत्र को शांत करता है, आंतरिक और बाहरी जागरूकता को संतुलित करता है। ये मुद्रा इंद्रियों से ऊर्जा की निकासी की स्थिति की ओर ले जाती है। बेहतर और स्पष्ट सोच को बढ़ावा देने वाली गहन ध्यान में मदद करती है। पांचवी मुद्रा ling mudra या गर्मी की मुद्रा। ling mudra शरीर में गर्मी पैदा करती है, सर्दियों में भी पसीने का कारण बन सकती है। ये मुद्रा कफ दोष या कफ से संबंधित सभी समस्याओं जैसे सर्दी, अस्थमा, खांसी, साइनसाइटिस और सूखे कफ को संतुलित करने के लिए आदर्श है। ये शरीर में अग्नि तत्व को बढ़ाती है। अब टेक्निक समझिए। दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में मिला लें और अपने दाहिने अंगूठे को सीधा रखें। इसे आप रोजाना 20 से 30 मिनट तक कर सकते हैं। अब जानिए इसके लाभ। गर्मी और ऊर्जा का, एनर्जी का निर्माण करती है और अग्नि तत्व को बढ़ाती है। अत्यधिक चर्बी को जलाकर मोटापा कम करने में मदद करती है। शरीर में अत्यधिक ठंड लगना या बार बार सर्दी होना, जुकाम होना, इस स्थिति में इससे बड़ा लाभ होता है। ये अस्थमा और लो ब्लड प्रेशर के लिए सर्वोत्तम। ये इम्यूनिटी लेवल को बहुत ही मजबूत करती है। मुद्रा आपके आसन और प्राणायाम के अभ्यास के लिए सहायक टेक्निक की तरह वापरी जा सकती है। मुद्राएं आपकी ऊर्जा प्रणाली को छूती है। इन मुद्राओं को दैनिक दिनचर्या में शामिल जरूर कीजिए। इन मुद्राओं को दिया गया कुछ समय प्राण को संतुलित करने और एक स्वस्थ जीवन जीने में आपकी बहुत मदद करेगा। तो बस जब भी मौका हो सके मुद्राएं भी करते रहें और अपने आप को स्वस्थ रखें, ऊर्जामय रखें, एनर्जी से भरपूर रखें, उत्साहित रखें और अपने जीवन को सही ढंग से जिएं। नमस्कार।